नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। क्या आपको ये पता है कि आप जीमेल का उपयोग offline भी कर सकते हैं? आप अपने कुछ email जो offline है वो उसको एक्सेस भी कर सकते हैं और आप उस पर रिस्पॉन्ड भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे जीमेल में फीचर्स है। हम लोग ये सीरीज में आपके लिए अलग-अलग जीमेल के फीचर्स लेके आते हैं। ऑलरेडी अगर आपने हमारे ये सीरीज का पहला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक हम लोग डिस्क्रिप्शन में भी मैंने डाल दूंगा और पिन मैसेज में भी मैं डाल दूंगा। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हैं। और ये वीडियो में हम लोग कुछ और नए फीचर्स की बात करने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ आपको दिखाना चाहूंगा। हाँ, ये पिक, मतलब कि आप में से बहुत सारे ऐसे हैं कि जो हमको रेगुलरली यहाँ पे वीडियोस देखते हैं बट अभी तक उन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है। तो जल्दी से अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला फीचर है smart compose. 2018 के बाद जीमेल ने बहुत सारे नए फीचर्स लॉन्च किए हैं। उसमें से बहुत सारे फीचर्स जो भी है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेस है, मतलब कि एआई के ऊपर बेस्ड है। वैसे ही एक फीचर है smart compose. Smart compose आपको क्या करता है कि जैसे आप कुछ टाइप करते हो, जैसे यहाँ पे मैंने एक कुछ टाइप करके रखा है, तो आपके नेक्स्ट लाइन का या फिर नेक्स्ट वर्ड का वो प्रिडिक्शन करके वो आपको दिखाता है। अगर आपको वही लाइन आपको कंटिन्यू करना है, जैसे यहाँ पे ये मुझे दिखा रहा है कि उसके बाद मुझे अगर रिप्लाई लिखना है तो मैं सिर्फ टैब दे सकता हूँ और वो स्मार्ट सजेशन जो दिया हुआ है वो मेरे mail में अपने आप आ जाएगा। ये फीचर एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाइए, सी ऑल सेटिंग्स में जाइए, यहाँ पे नीचे ऑप्शन है smart compose, यहाँ पे ये ऑन है। अगर आपके यहाँ पे ये ऑन नहीं है तो आप उसको ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट है smart compose पर्सनलाइजेशन। हर एक पर्सन का राइटिंग स्टाइल अलग-अलग होता है। अगर आपने यहाँ पे ये ऑन किया हुआ है तो जीमेल आपके हिसाब से, आपके राइटिंग स्टाइल के हिसाब से आपको वर्ड्स सजेस्ट करेगा। तो ये फीचर आपका बहुत सारा टाइम सेव कर सकता है। अगर आप अगेन एंड अगेन सेम कुछ रिपीटेड वर्ड्स यूज करते हैं तो वो आपको सजेशंस में वो दिखाएगा। नेक्स्ट है हमारा कॉन्फिडेंशियल email. Confidential email का क्या मतलब है कि अगर आप कोई भी डेटा या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन किसी और के साथ email पे शेयर कर रहे हो तो सबसे पहले दो इश्यूज रहते हैं कि वो email हमेशा उसके साथ में चला जाता है, फिर आप उसको रिट्रैक्ट नहीं कर सकते या फिर उसको डिलीट नहीं कर सकते। तो वो इन्फॉर्मेशन, अगर कोई आईडी पासवर्ड है या फिर कोई इन्फॉर्मेशन है तो उसके mail में वो हमेशा के लिए रहता है, एक चीज। नेक्स्ट है, अगर आपने जिसको email किया है वही पर्सन वो email ओपन कर रहा है कि नहीं कर रहा है या फिर कोई और पर्सन ओपन कर रहा है, तो ये दो मेजर ड्रॉबैक है अगर आप कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन या फिर डेटा email के थ्रू शेयर करते हैं करते हैं तो।
तो ये कॉन्फिडेंशियल email सेंड करने के लिए आपको क्या करना है, आप compose में जाके आपका email टाइप कर लीजिए, फिर यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन है टोगल Confidential Mode, उस पर क्लिक करिए तो आपको ये विंडो ओपन हो जाएगा। ये mail का सबसे बड़ा फायदा ये भी है कि आप जिसको भी ये mail फॉरवर्ड कर रहे हैं या फिर सेंड कर रहे हैं, वो आगे ये email फॉरवर्ड नहीं कर पाएगा, उसका कॉपी नहीं निकाल पाएगा, उसको प्रिंट नहीं कर पाएगा या फिर उसको डाउनलोड भी नहीं कर पाएगा, तो उसके पास ये ऑप्शन होगा ही नहीं। तो ये Confidential Mode का सबसे बड़ा बेनिफिट है। अभी Confidential Mode आप कैसे सेट कर सकते हो, तो उसके लिए जैसे यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है, आप उसकी एक्सपायरी दिखा सकते हो कि वो एक दिन में एक्सपायर हो जाएगा या फिर 1 वीक, 1 मंथ, 3 मंथ्स या 5 इयर्स। इसका मतलब है कि अगर मैंने यहाँ पे 1 डे सिलेक्ट किया है और मैं ये mail अगर सेंड कर रहा हूँ तो सामने वाले के inbox में से, जीमेल में से ये mail एक दिन के बाद, मतलब यहाँ पे लिखा है फ्राइडे 10th को, वो अपने आप डिलीट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे जो भी एक्सपायरी सेट की है उसके हिसाब से उसके inbox में से ये मेरा email डिलीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक दूसरा ऑप्शन भी है रिक्वायर पासकोड। तो जैसे मैंने बताया कि दो प्रॉब्लम्स थे सबसे पहले कि आप डिलीट नहीं कर पाते थे और कौन देखेगा वो भी आपको पता नहीं था। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है नो एसएमएस पासकोड। तो आप जैसे ही यहाँ पे सेव करोगे तो जिसको भी ये आप ये email सेंड कर रहे हो उसको कोई पासकोड की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, वो डायरेक्टली email ओपन करके वो email चेक कर सकता है। तो ये है नो एसएमएस पासकोड वाला। उसके बाद दूसरा हमारा ऑप्शन है एसएमएस पासकोड। एसएमएस पासकोड का क्या मतलब है कि जैसे ही आप यहाँ पे एसएमएस पासकोड सिलेक्ट करते हो तो सामने वाले पर्सन के मोबाइल पे एक पासकोड जाएगा, वो पासकोड को यूज करके ही वो email ओपन हो सकता है। मतलब कि अगर वो किसी और के पास भी चला गया तो जब तक उसके पास वो एसएमएस का पासकोड नहीं है तब तक वो आपकी कॉन्फिडेंशियल जो इंफॉर्मेशन है या फिर आपका जो कॉन्फिडेंशियल डेटा है वो ओपन नहीं कर पाएगा। मैं अभी यहाँ पे एसएमएस पासकोड सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये नीचे मुझे दिखा रहा है कि कंटेंट एक्सपायर्स ऑन टेंथ दिसंबर, वो सारी डिटेल्स मुझे यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आपको उसमें कुछ चेंज करना है तो आप यहाँ पे एडिट में जाके चेंज भी कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ पे सेंड बटन हिट कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि वो मुझे फोन नंबर के लिए पूछ रहा है। मतलब मैं जिस बंदे को ये email सेंड कर रहा हूँ, मैंने सिलेक्ट किया था कि उसके पास फोन पासकोड जाए, तो यहाँ पे मैं उसका नंबर डाल सकता हूँ। मैं ये नंबर डाल के जैसे ही सेंड करूंगा तो उसके पास ये email भी चला जाएगा और उसके मोबाइल पे उसका पासकोड भी चला जाएगा। तो वो पासकोड यूज करके ही वो email खुलेगा उसके अलावा ये email ओपन नहीं हो पाएगा। तो अगर आप कॉन्फिडेंशियल email शेयर करते हैं, कॉन्फिडेंशियल डेटा, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन अगर आप शेयर करते हैं तो आप ये Confidential Mode यूज कर सकते हैं। इसका मतलब सिर्फ इतना है कि आप अपने email को एक एक्सपायरी डेट दे रहे हैं कि जिसके बाद आपका email वहां से अपने आप डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा offline Gmail. तो उसके लिए आपको क्या करना है, अगेन यहाँ पे आइए सेटिंग्स में, see all settings, see all settings में जाके यहाँ पे ऑप्शन है offline, आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पे क्लिक करना है एनेबल offline email. तो यहाँ पे जैसे ही आप एनेबल offline email करेंगे तो आपको सारे ऑप्शंस दिखा देगा। अभी मेरा स्टोरेज क्या है वो दिखा रहा है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है सिंक सेटिंग्स। तो यहाँ पे आप तीन ऑप्शंस है, ये तीनों में से कोई भी ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हो। मतलब कि आप ये चाहते हो कि आपके कंप्यूटर पे सात दिन के ही email रहे तो फिर सात दिन के ही email रहेंगे। तो आपको जितने दिनों का बैकअप चाहिए उस हिसाब से आप अपना डेज यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद है डाउनलोड अटैचमेंट्स। इस, इस टिक का क्या मतलब है कि जो भी email आपके पास आया है अगर उसमें कोई अटैचमेंट है तो आपको वो अटैचमेंट भी offline Gmail में सेव करना है कि नहीं करना है। अगर आप ये टिक हटा दोगे तो सिर्फ और सिर्फ आपके ईमेल्स ही सेव होंगे, आपके अटैचमेंट्स सेव नहीं होंगे। अगर आप डाउनलोड अटैचमेंट्स पे क्लिक करते हो तो आपके सारे के सारे अटैचमेंट्स जो भी mail के साथ में आए हैं पास्ट सेवन डेज में, तो वो भी आपके सेव हो जाएंगे। उसके बाद ऑप्शन है सिक्योरिटी का। अभी सिक्योरिटी में इसमें दो ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा keep offline data on my computer. तो इसका क्या मतलब है कि जब भी आप लॉग आउट करते हो तो आपका जो भी डेटा डाउनलोड हुआ है वो वैसे का वैसा रहेगा, वो आपके डिवाइस से डिलीट नहीं होगा। मतलब आप कोई डिवाइस ऐसा है जो पर्सनल पर्पस के लिए ही यूज करते हो तो वहां पे आप ये एनेबल कर सकते हो, तो सारा का सारा डेटा वहां पे ऐसा का वैसा रहेगा। आप नेक्स्ट टाइम अगर लॉग इन करोगे तो आपका लास्ट सेवन डेज का जो भी email है वो वैसे का वैसा वहां पे आपको दिखेगा। और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है remove offline data from my computer after logging out. मतलब जैसे ही आप लॉग आउट करोगे तो आपका जो भी offline डेटा है वो सारा का सारा डिलीट हो जाएगा। मतलब कि जो भी डेटा अब तक डाउनलोड हुआ है वो डिलीट हो जाएगा। आप अगर शेयर्ड पीसी का या फिर लैपटॉप का इस्तेमाल करते हो या फिर आप ऑफिस लैपटॉप का इस्तेमाल करते हो जहां पे आप रेगुलरली अपने पर्सनल ईमेल्स ओपन करते हो, तो उसके लिए आप ये ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। हाँ, पर ये दोनों ऑप्शन में आपको ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट ऑप्शन में आपका डेटा ऑलरेडी आपके लैपटॉप पे है, तो जब भी आप इंटरनेट से कनेक्ट करोगे तो उसको नए थोड़े ही ईमेल्स डाउनलोड करने पड़ेंगे।
जबकि सेकंड ऑप्शन में आपका डेटा ये कंप्यूटर पे नहीं है तो आ, उसकी वजह से आपको सारा का सारा डेटा फिर से डाउनलोड करना पड़ेगा, की वजह से आपका टाइम ज़्यादा जा सकता है। तो हमेशा ये दोनों ऑप्शन में से आपको जो भी सिलेक्ट करना है आप वो सिलेक्ट कर सकते हो और अपने हिसाब से फिर सेव कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ कीप offline डेटा और मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ सेव चेंजेस। तो जैसे ही आप सेव चेंजेस करोगे तो वो आपको दिखाएगा कि offline not recommended for shared device. अगर आप शेयर्ड डिवाइस पे हो तो ये रिकमेंडेड नहीं है। और फिर मैं यहाँ पे ओके करूंगा। अभी यहाँ पे मेरा offline एक्सेस सेटअप हो गया है। आप कंट्रोल डी करके आपके inbox का सेटअप भी कर सकते हैं तो वो बुकमार्क हो जाएगा। यहाँ पे offline के लिए आपको दो चीजें ध्यान में रखने की जरूरत है। पहली चीज तो ये offline एक्सेस आप सिर्फ और सिर्फ क्रोम पे ही एनेबल कर सकते हैं, आप कोई और ब्राउजर में जाके ये offline एक्सेस एनेबल नहीं कर सकते। और दूसरी चीज, offline एक्सेस सिर्फ और सिर्फ आप रेगुलर क्रोम ब्राउजर में ही ओपन कर सकते हैं, आप इनकॉग्निटो मोड में जाके वो offline एक्सेस नहीं कर सकते। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा लार्ज अटैचमेंट्स के लिए। जैसे ही आप सबको पता है कि जीमेल में आप मैक्सिमम फाइल साइज 25 MB ही सेंड कर सकते हैं, उससे ज्यादा बड़ी फाइल्स आप जीमेल के थ्रू इजीली ट्रांसफर नहीं कर सकते। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, फर्स्ट ऑप्शन है आप जो भी वो फाइल है या फिर जो भी वो फोल्डर है उसको आप गूगल ड्राइव में डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन है इंसर्ट फाइल यूजिंग ड्राइव, वहां पे क्लिक करिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो फाइल्स का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाएगा। जैसे मैंने ये फाइल यहाँ पे सेव किया हुआ है तो ये मेरा 25 MB से ज़्यादा वाला फाइल है, तो मैं इसको अभी सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे ऑलरेडी आपको वार्निंग भी दिखाएगा because you have selected more than 25 MB to attach to this email, this attachments will be shared via drive link. मतलब कि ये सिर्फ एक लिंक के हिसाब से जाएगा, उसमें अटैचमेंट के हिसाब से नहीं जाएगा, तो वो हमको पता है। यहाँ पे आप इंसर्ट पे क्लिक करिए तो वो अटैचमेंट यहाँ पे लिंक के हिसाब से आ जाएगा। तो ये फर्स्ट मेथड था। दूसरा ऑप्शन है आपको जो भी फाइल शेयर करना है वो ड्रैग करके ऐसे जीमेल में आ जाइए। यहाँ पे आप ड्रॉप करेंगे तो वो आपको ऑप्शन दिखाएगा कि ये as a Google Drive share होगा। जैसे यहाँ पे मेरा ये आप देख रहे हैं कि गूगल ड्राइव के हिसाब से उसने शेयर कर लिया है, तो जीमेल अपने आप ये डिसाइड कर लेगा कि आपको वो गूगल ड्राइव में शेयर करना है कि नहीं करना है, और वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ से आपको लिंक भेजेगा। तो अभी आप जिसको भी आपको शेयर करना है आप शेयर कर सकते हो। आप जैसे ही सेंड पे क्लिक करेंगे तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, वो पूछेगा कि आपका ये लिंक शेयर होगा, तो उसके हिसाब से अगर आपको उसको एडिटर का ऑप्शन देना है या फिर सिर्फ व्यूअर का ऑप्शन देना है या फिर उसको कमेंट के लिए देना है तो आप सिलेक्ट कर सकते हो और सिर्फ सेंड पे क्लिक करिए तो आपका फाइल शेयर हो जाएगा। हाँ, पर उसको सिर्फ गूगल ड्राइव का लिंक मिलेगा, तो उसके हिसाब से वो अपने आप वो डाउनलोड भी कर सकता है या फिर उसमें अगर आपने उसको एडिटर का राइट दिया है तो वो फिर एडिट भी कर सकता है। अभी हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है सेव टू गूगल ड्राइव।
हमारी एक बात तो बात हो गई कि अगर आपको लार्ज अटैचमेंट सेंड करना है तो आप गूगल ड्राइव के थ्रू सेंड कर सकते हैं, पर कई बार ऐसा होता है कि हमको बहुत सारे अटैचमेंट्स ऐसे आते हैं कि जो हमको या फिर एडिट करके सामने भेजने होते हैं, या फिर हम लोग शायद पीसी पे होते हैं तो उसको एडिट करके खुद के ही email में हमको सेंड करना पड़ता है। तो इस हिसाब से अगेन एंड अगेन आपको वो डाउनलोड और सेंड करना पड़ता है। तो ये सबसे बचने के लिए आप क्या कर सकते हो कि आपको जो भी email में अटैचमेंट आया है वो आप यहाँ पे ये ऑप्शन है ऐड टू ड्राइव, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका ये जो भी अटैचमेंट है वो गूगल ड्राइव में सेव हो जाएगा। और हाँ, जो भी लोग ये नहीं जानते कि गूगल ड्राइव हमें बहुत सारे फीचर्स माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के जैसे ही देता है, मतलब कि गूगल शीट्स भी है, गूगल स्लाइड्स भी है, वर्ड जैसे फीचर्स भी है, तो वो सारे के सारे जो भी आप एमएस ऑफिस यूज कर रहे हैं वैसे ही फीचर आपको गूगल ड्राइव में भी मिलेंगे। मतलब आप वहां पे जाके वो एडिट भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो और व्यू भी कर सकते हो। तो वैसे ही आपके सारे के सारे अटैचमेंट्स आप गूगल ड्राइव में सेव कर सकते हो और आपको जब भी चाहिए वो वहां पे आप एक्सेस भी कर सकते हो, या फिर आप कोई दूसरे पीसी से भी वो गूगल ड्राइव में से वो आप एक्सेस कर सकते हो। तो ये था हमारा आज का video guys. So thank you guys, thanks for watching.